क्या दोस्तों आपके फॉन में SD Card So नहीं हो रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे Storage का एक Option आ रहा है यहाँ पे Memory Card का Option नहीं आ रहा है आप कैसे यहाँ पे अपने SD Card को So करा सकते हैं यानि कि Memory Card को कैसे अपने File Manager में लेके आ सकते हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा दोस्तों मैंने एक साल पहले एक वीडियो अप्लोड की ती जिसमें लगबक चार लाख वीउस हैं जहां पर मैंने तरीका आपको बताया था उस तरीके से बहुत से मेरे वीवर्स के हैल्प होई है तो मैंने सोचा आपके लिए एक अपडेट वीडियो लेके चैनल को सब्सक्राइब करके और नोडिविकेशन को दबा देना है क्योंकि जब भी मैं यहां पर इस तरह की वीडियो पब्लिस करूं तो सबसे पहले उसका जो नोडिविकेशन है आपकी फोन में चला जाए ठीक है तो चली चलते हैं बताते हैं सबसे पहले आप अपने फ जब आप मॉलम की सेटिंग के अंदर जाएंगे तो उपर यहां पे आपको मिलेगा सर्च वार ठीक है सर्च वार मिलेगा या तो यहां पर जो मिबें आपको बता हूंगा वो सबस्सक्रश करना है या तो आप अपने आपण glory में चले जाए ठीक है अब आउट फोन इस तरीके से मिलेगा यह आपके फोन में ही आपकी मौल की सेटिंग में होगा उपर नीचे आपको देख लेना होगा अब फोन पर जैसी आप किलिक करते हैं तो आपको बिल्कुल नीचे की तरफ इस तरीके से स्कॉल करना है और यहां अगर यह option आपको नहीं मिल रहा है तो आपको क्या करना है अपनी सेटिंग का सर्च वार उपर जो होता है उसे आपको वहां पर डालना है मौ यू एंड टी ठीक है मांट इस तरीके से डालेंगे और सर्च करेंगे यहां पर सो हो जाएगा ठीक है अनमांट एश्टी आपको क्लिक करना है और से मांट कर देना ठीक है जैसे मैंने कर दिया अगर यह आप कर चुक है फिर में आपको क्या करना होगा फिर आप देख सकते हैं यहां पर इस तरीके से में फाल मेनेजर पर क्लिक करता हूं अब यहां पर मैं जाओंगा इस तरीके से तो आप देख स कम और करना है heart reset करने से पहले कम आपको करना है कि जो भी आपका memory card है इस phone में नहीं चल रहा है ठीक है वो दूसरे phone में डालके देखना है अगर उस phone में काम कर रहा है तो आप अपने वाल को heart reset कीजिए ठीक है तब वो काम करेगा अगर वो अपको किसी PC या computer पर जाके उसे skin करवा लेना होगा इसको देख सकते हैं सही भी हो जाएगा ठीक है उसमें कभी कभी क्या होता है बहुत जादा हो उसमें storage जादा हो जाता है तो तो यही तरीका है और कोई तरीका नहीं है दोस्तों अगर आप कोई वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर देना और आपका कोई भी सुझा हो तो नीचे comment section में जरूँ छोड़के जाना मिलता हूं मैं अगली वीडियो में तब तक इस वीडियो मे इतना ही जैहिंद